हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई चैनल इंडिया में मारुति सुसुकी बलेनों सबसे जाधा बीकने वाली और पॉपिलर प्रीमियम हैजबेक है इस प्रीमियम हैजबेक एनी बलेनों का इंडिया में एक जमजेशन जल्दी आपको देखने को मिलने वाला है तो ये कब आपको रोड पे देखने को मिलेगी क्या इसका प्राइज रहने वाला है सारे डिटेल सिस वीडियो में आपको बताऊंगा तो मेक शूरी वीडियो पूरे देखना और एसे ये अटोमोटिव अपडेट्स और रिव्यूज के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब करना तो दोस्तो 2021 बलेनों न्यू जेनरेशन कड़ा मुखाबला पेश करेगी Hyundai की i20, Tata की Ultros और Volkswagen की Polo को न्यू जेनरेशन बलेनों आपको मेजर अपडेट्स के साथ अट्रेक्टिव देखने को मिलने आली है इसकी जो exterior design है उसको change किया जाएगा ये पेले से ज़्यादा आपको appealing देखने को मिलने आली है नई projector headlamps के साथ LED DRL आपको देखने को मिलने आले है grill की बात करें तो piano black finish में आपको इसमें grill देखने को मिलेगी जिससे की Hyundai और Tata के गाड़ियों में मिलती है dimensions की बात करें तो ये पहले से थोड़ी चोड़ी और heighted होने वाली है और 4 meter के इसकी length होने वाली है इसकी जो wheelbase है वो थोड़ी सी बढ़ा ही जाएगी जिससे interior में आपको ज़्यादा legroom देखने को मिलने वाला है और अले बहुत बलकी और muscular देखने को लगने वाली है आपको rear की बात करें तो rear में आपको wiper, washer, defogger के साथ सारे features इसमें आपको मिलने वाले है new design के साथ आपको LED tell lamps देखने को मिलेंगे साथ में इसमें आपको rear parking camera भी देखने को मिलेगा parking sensors के साथ इसके front और rear bumper आपको dual tone finish में देखने को मिलेगे बहुत attractive होने वाले है तो interior की बात करते हैं तो guys इसमें आपको new design के साथ dashboard देखने को मिलेगा जो black and beige color में भी आपको देखने को मिलेगा जिससे इसका interior काफी airy और attractive देखने को मिलेगा इसका जो steering का design है वो change किया जाएगा swift और artica जैसा इसका steering wheel आपको मिलने वाला है new generation balloon में आपको 3 engine option मिलने वाले है 1.2 liter का petrol engine 1 liter का booster jet turbo petrol engine और 1.5 liter का 4 cylinder diesel engine आपको इसमें मिलने वाला है power figures की बात करे 1.2 liter का petrol engine 90 PS की आपको power generate करके देगा और जो 1 liter का turbo charge petrol engine रहने वाला है जो कि पहले balloon आरेस में आता था वो आपको 100 PS की power देगा 1.5 liter diesel engine की बात करे तो 105 BHP की इसमें आपको power मिलने वाली है तो mileage की बात करे तो 21 से लेकर 27 km per liter तक इसमें आपको mileage मिलने वाला है क्योंकि काफी बढ़िया रहने वाला है safety की बात करे तो 2021 बलेनों आपको heart tech platform पे base होने वाली है आपको इसमें ABS, EBD, Dual Airbags Traction Control System, Hill Hold Assist Corner Stability Control Rear Parking Sensor with Rear Parking Camera Speed Alert जैसे safety features आपको standard इसमें मिलने वाले है साथ में interior में आपको 7 inch का touch screen portainment system देखने को मिलेगा साथ में इसका जो instrument cluster रहने वाला है वो all digital आपको देखने को मिलने वाला है जिससे इसमें आपको बहुत सारे information देखने को मिलेगी तो दोस्तो new generation बलेनों बहुत अच्छी और attractive होने वाली है pricing की बात करे 6 lakhs से लेकर 10 lakhs के अंदर launch होती होई दिखाए देगे आपको launch date की बात करे तो दोस्तो यह December 2021 और 2022 के शुर्वाती पिरेड में आपको देखने को मिलेगी roads पे तो आपको यह बलेनों कैसी लगी गाईस कमेंट्स में ज़रूर बताना अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है गाईस तो इसे लाइक करना और मेरे चाहँ को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करना तो मिलते हैं यह से किसी और वीडियो में तेम्स पोरूचिंग